सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं आपकी हिंदी की शिक्षिका सलोनी। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द पढ़ने से पहले हम पर्यायवाची शब्द का अर्थ जान लेते हैं। पर्याय का अर्थ होता है समान और वाची का अर्थ होता है बोले जाने वाले। तो पर्यायवाची का अर्थ क्या हुआ? जिन शब्दों का अर्थ एक जैसा हो उन्हें हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द कहते हैं। हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि जिन शब्दों का के अर्थ में समानता हो, यानी कि जिनके अर्थ एक जैसे हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। देखिए इसकी परिभाषा, समान अर्थ वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द या समानार्थक शब्द भी कहते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए सूरज, सूरज को हम किस किस नाम से बुलाते हैं? सूर्य, रवि, दिनकर, भानु। रात, रात का क्या आ जाएगा? रात्रि, निशा, रजनी। पक्षी का क्या आएगा? खग, विहग और पंछी। हवा, पवन, वायु, समीर। नेक्स्ट देखिए कमल, जलज, नीरज, सरोज। पानी का जल, नीर, वारी। वैसे नेक्स्ट देखिए अब यहाँ पे वृक्ष, वृक्ष का क्या आएगा? पेड़, तरु, विटप। आदमी का क्या आ जाएगा? मानव, नर, मनुष्य। रास्ता, रास्ता का क्या आएगा? राह, पथ और मार्ग। नेक्स्ट देखिए आंख, आंख का क्या आएगा? नयन, नेत्र, लोचन। ईश्वर का क्या आएगा? भगवान, प्रभु, परमात्मा। फिर है पृथ्वी, पृथ्वी का क्या? धरती, भूमि, धरा। ठीक है, तो बच्चों जिन शब्दों के अर्थ में समानता हो, यानी कि जिनके अर्थ एक जैसे हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। धन्यवाद विद्यार्थियों।